नमस्कार, आप देख रहे हैं NATION News, मैं हूं आपके साथ ऋतिक। बिहार में नेता प्रतिपक्ष TEJASWI YADAV लगातार चर्चा का विषय बने हुए हैं। आपको बता दें कि बीते दिन महागठबंधन ने पटना के GANDhi MAIDAN में किसान कानून बिल को लेकर DHARNA PRADARSHAN किया। सरकार के खिलाफ DHARNA PRADARSHAN जब TEJASWI YADAV करने पहुंचे GANDhi MAIDAN, तब यह मामला और संजीदा हो गया जब TEJASWI YADAV कुर्सी पर बैठे दिखे धरना में बीचों बीच और उनके पीछे बैठे दिखे पार्टी के वरिष्ठ नेता, RJD के वरिष्ठ नेता जगदानंद सिंह। इसको लेकर अब जो JDU नेता हैं नीरज कुमार, उन्होंने TEJASWI YADAV को लपेटे में ले लिया है। आपको बता दें कि नीरज कुमार ने तेजस्वी पर हमला बोलते हुए जगदानंद सिंह को लेकर उन पर हमला करते हुए कहा है कि जो बुजुर्गों की इज्जत नहीं कर सकता वो सरकार की क्या सुनेगा। इस तरह का व्यंग्य छेड़ते हुए, इस तरह का तंज छेड़ते हुए नीरज कुमार ने तेजस्वी पर हमला किया। आपको बता दें कि JDU नेता और पूर्व मंत्री नीरज कुमार ने TEJASWI YADAV पर ट्वीट के सहारे हमला बोला है। आपको बता दें कि कल पटना के GANDhi MAIDAN में महागठबंधन के तमाम कार्यकर्ताओं ने किसान कानून बिल को लेकर DHARNA PRADARSHAN दिया और पटना के GANDhi MAIDAN में उनको इजाजत नहीं दी गई तो गेट के बाहर ही RJD के कई नेता, कांग्रेस के कई नेता और महागठबंधन के कई कार्यकर्ताओं ने वहां पहुंचकर सरकार के खिलाफ का, किसान कानून बिल को लेकर धरना दिया। लेकिन जब तेजस्वी वहां पहुंचे तो TEJASWI YADAV धरने में बीचों बीच कुर्सी पर बैठे दिखे और उनके पीछे जगदानंद सिंह जो कि पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं वो बैठे दिखे। इस चीज को लेकर अब JDU नेता नीरज कुमार ने TEJASWI YADAV पर पलटवार कर दिया है और उस बाकायदा तस्वीर को अपने ट्विटर से शो करते हुए, उसको दिखाते हुए उन्होंने TEJASWI YADAV पर सवालिया निशान खड़े कर दिया। आपको बता दें कि TEJASWI YADAV को घेरते हुए उन्होंने ये तक कह दिया है कि जो पार्टी में बुजुर्गों की इज्जत नहीं कर सकता वो क्या ही कुछ कर सकता है। लगातार JDU जो है वो TEJASWI YADAV पर भी हमला बोल रही, तो वहीं महागठबंधन भी लगातार, नेता प्रतिपक्ष TEJASWI YADAV भी लगातार सरकार पर निशाना साधते रहते हैं। और इसी बीच वो हाल ही में बीते दिन सरकार को घेरने के लिए किसान कानून बिल को लेकर, उस मुद्दे को लेकर जो नई किसान कानून बिल निकली है, जिसको लेकर अभी दिल्ली में धरना भी दिया जा रहा है किसान के द्वारा DELHI BORDER पर, उसकी गूंज जो है वो पटना पहुंच गई और GANDhi MAIDAN में महागठबंधन के कार्यकर्ताओं ने कल जब उनको इजाजत नहीं दी गई GANDhi MAIDAN के अंदर, सरकार ने मना कर दिया, तो बाहर में उन्होंने DHARNA PRADARSHAN दिया और उस चीज को लेकर अब JDU नेता नीरज कुमार ने उन पर पलटवार कर दिया है। और साथ ही साथ उन्होंने अपने ट्वीट पर TEJASWI YADAV पर हमला बोलते हुए कहा है कि TEJASWI YADAV पर ट्वीट करते हुए उन्होंने कहा है कि कुर्सी पर तेजस्वी और जमीन पर जगदानंद सिंह बैठे तो JDU ने उठाया औकात व मंशा पर सवाल कही है बात। ये ट्वीट जो है, आपको बता दें कि इस ट्वीट को JDU नेता नीरज कुमार ने अपने ट्विटर अकाउंट पर शेयर करते हुए TEJASWI YADAV को घेरा है। तो ये आपको बता दें कि कल DHARNA PRADARSHAN महागठबंधन के कार्यकर्ताओं द्वारा दिया गया पटना के GANDhi MAIDAN में, जहां पर उन्होंने बीच GANDhi MAIDAN के सड़क जो मैदान उससे बाहर ही सड़क किनारे ही बैठकर उन्होंने DHARNA PRADARSHAN दिया और लगातार जो है अब महागठबंधन भी सरकार को घेरने में लगी है। तो फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए NATION NEWS को। धन्यवाद।